हे हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और वीकली टारगेट में। आज हम लोग सेवन्थ वीक के बारे में बात करेंगे। उससे पहले आज मैं आपको अपकमिंग SSC एग्जाम्स के बारे में बताने वाला हूं जो आने वाले दिनों में होने वाला है। ओके, और ये स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट फैब से। ओके, एक फरवरी से कह सकते हो आप कि आने वाले दिनों में पेपर का कैसा पैटर्न आएगा, आ, मतलब Maths का लेवल कैसा रहेगा, क्योंकि देखो टीसीएस से चेंज हुआ है, Reasoning कैसा रहने वाला है, English कैसा रहने वाला है, जीके कैसा रहने वाला है, वो सब ये तय करेगा जो एक फरवरी को नोटिफिकेशन होने वाला है, नोटिफिकेशन आने वाला है। तो अभी एक बार हम SSC कैलेंडर पे डिस्कशन करेंगे, लेकिन अब आज का जो मेन वीडियो है मेरा, मैं आपको SSC सिलेक्शन फेज के बारे में बताने वाला हूं। मेनली SSC सिलेक्शन फेज ट्वेल्थ का नोटिफिकेशन आएगा एक फरवरी को, तभी से आपको भरना स्टार्ट कर देना है। मैं उस पर हालांकि एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि कैसे कैसे तैयारी करनी है, कौन कौन से एग्जाम के लिए कौन कौन एलिजिबल है, क्या उसमें सैलरी रहती है, जॉब्स कौन सी लगती है, कहाँ पे लगती है। बहुत ही प्यारा सा basically SSC selection phase exam है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ना कंपटीशन थोड़ा सा कम रहता है as compare to CGL CHSL. आप देखोगे तीन दिन में इसका पूरा पेपर हो जाएगा, थ्री डेज में इसके सारे पेपर्स हो जाएंगे, तीन दिन चार दिन में सारे पेपर्स हो जाते हैं। और पेपर का जो लेवल होता है ना, सबसे पहले एक्चुअली सिलेक्शन फेज होता है, फिर CHSL होता है, देन सीपीओ और सीजीएल होता है। एक्चुअली सीपीओ आगे पीछे भी हो जाता है और फिर सीजीएल होता है। तो आने वाले दिनों में जो भी एग्जाम्स होंगे ना, वो सिलेक्शन फेज ही डिसाइड करेगा कि पेपर का पैटर्न कैसे रहने वाला है। जो SSC सिलेक्शन फेज है, आप ये कह लो कि SSC CGL का जो प्री होता है उससे थोड़ा ऊपर होता है और मेन से थोड़ा नीचे होता है। हालांकि उसमें भी तीन एग्जाम्स होते हैं, मैट्रिक पे बेस्ड एक होता है, टेंथ बेस्ड एक होता है, ट्वेल्थ बेस्ड और एक होता है ग्रेजुएशन बेस्ड। डिपेंड करता है आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो। इन सब के बारे में अगर आप चाहते हो कि डिटेल वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट करना, मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा SSC सिलेक्शन फेज जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आता है। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे SSC सिलेक्शन फेज ट्वेल्थ का एग्जाम, मैं इस वाले की बात कर रहा हूं, एक फरवरी 2024 से लेकर 28 फरवरी 2024 तक, और इसमें अप्रॉक्स सिक्स टू सेवन thousand vacancy आने वाली है, जो काफी है, काफी होता है छह से सात हजार। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा लोग भर ही नहीं पाते, क्योंकि उनकी एलिजिबिलिटी ही फुलफिल नहीं हो पाती है। और इसका एग्जाम होने वाला है अप्रैल मई 2024। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि जो SSC का जो त्योहार है ना, वो इसी दिन से स्टार्ट हो रहा है। देन उसके बाद अगर मैं सीपीओ के बारे में बात करूं, ठीक है, इसके ठीक बाद सीपीओ 2024 को का नोटिफिकेशन आ जाएगा। कब आएगा? 15 फरवरी 2024। और इसका जो एग्जाम है वो भी मई जून में है। आप में से कई लोग मुझे कह रहे हैं कि मई जून तक ना सिलेबस कंप्लीट करवा दो, तो बेसिकली मई जून तक तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, but I will try my best कि मई जून तक ना, आई uh, मीन अगर जून चला गया ना तो आप समझ लो 80% सिलेबस हो जाएगा। मई के एंड तक मैं 80% सिलेबस तो करवा ही दूंगा, तो ताकि ना आप अच्छे से तैयारी कर पाओ और एग्जाम्स जाके दे पाओ। फिर आपका जेई का एग्जाम का नोटिफिकेशन आने वाला है 29 फरवरी को, इसका एग्जाम मई जून में होगा। देन ये CHSL जिसके लिए बहुत लोग वेट कर रहे होंगे, 2 अप्रैल 2024, सेकेंड ऑफ अप्रैल 2024 से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और कब तक चलेगा, 1 मई 2024 तक। और इसका एग्जाम का भी जो डेट है वो जून जुलाई 2024 है, जून से लेके जुलाई तक में होगा। देन इसके बाद MTS का है जो बेसिकली 7 मई 2024 को आने वाला है। ये कैलेंडर आपके पास होना चाहिए ताकि आपको पता हो कि जिसको जॉब लेनी है ना, इतने सारे एग्जाम्स अगर आप इतने में भी नहीं निकाल पाते हो और अगर इतनी भी मेहनत नहीं कर पाते हो तो फिर सरकार को गाली देके कोई फायदा नहीं कि वैकेंसी नहीं निकाल रही। देखो वो अलग चीज है, वो अलग चीज है, लेकिन जितना है उतने में तो करो आप। देन सीजीएल जिसके लिए सबसे ज्यादा वेट होता है, उसका नोटिफिकेशन 11 जून को आने वाला है। अभी हालांकि इसमें 5 महीने हैं, 11 जून से 10 जुलाई, और इसका एग्जाम सितंबर अक्टूबर में होगा। अगर सितंबर अक्टूबर यानी कि सितंबर मिड के बाद से स्टार्ट होने का चांसेस है और अक्टूबर मिड से पहले हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर मैं अभी भी देखूं तो ये जैन चल रहा है और सितंबर नाइन्थ मंथ, अभी भी आपके पास 8.5-9 महीने हैं। अगर ये 8.5-9 महीने आपने अच्छे से दे दिया, अभी भी बहुत लोग बिगिनर्स है जो स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं आप लोगों के लिए ना एक फ्रेश कैसे हम अगले 8 महीने तक टैकल करें, बट ध्यान रखना उनके लिए जिन्होंने अभी तक तैयारी स्टार्ट नहीं किया है, जो ऑलरेडी कर रखे हैं, ये उनके लिए नहीं होगा। अगर आप चाहते हो इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो वो भी मुझे आप कमेंट में बताना। तो उसके बाद STENOGRAPHER का 16 जुलाई को आने वाला है, अक्टूबर नवंबर में इसका एग्जाम होगा। देन Hin-, जो हिंदी ट्रांसलेटर है उसका एग्जाम आपका अक्टूबर नवंबर में होगा, जुलाई में इसका नोटिफिकेशन आने वाला है। और जो जीडी है, जीडी 2025, क्योंकि 24 अभी भी हो चुका है, जो जीडी 2024 है बेसिकली वो आ चुका है, उसका एग्जाम हो चुका है, ठीक है, इस कैलेंडर में नहीं है, मतलब वो हो चुका है 2025 का। ये बेसिकली दिसंबर से लेके जैन 2025 तक होगा। यहां तक तो आप कह लो कि सारे सिलेबस कंप्लीट हो जाएंगे। तो कुल मिला के ना यहां के बाद आप सारे एग्जाम्स दे पाओगे। अगर आप देखोगे जून जुलाई है, जून जुलाई यानी जून मीट से लेके आप अगेन CHSL तक भी 80% सिलेबस हमारा कवर हो जाएगा। ओके, 80 टू 90% कवर हो जाएगा। बाकी जब एग्जाम आएगा हम तब देखेंगे। अब हम चलते हैं हमारा जो वीकली टारगेट है, सेवंथ वीक में आपको क्या करना है, मॉक्स बेसिकली सेवंथ टेस्ट देना है, ई मॉक से सेवंथ टेस्ट देना है। ओके, अगर आप में से किसी ने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो जाके ले सकते हो। 99 रुपीज में आपको 40 SSC CGL और CHSL प्री के मॉक्स मिल जाएंगे, ठीक है। सीजीएल और CHSL प्री मॉक्स कितने, 40 मॉक्स मिलेंगे। और इसमें MATHS का सॉल्यूशन मैं खुद करवाने वाला हूं आने वाले दिनों में। देन इसके बाद MATHS देखो, इस बार हमें क्या करना है, मिक्सचर एंड एलिगेशन, ये ट्यूसडे से स्टार्ट करवाऊंगा, ठीक है, ये ट्यूसडे से स्टार्ट करवाऊंगा। बुक्स वगैरह की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, अगर आप में से किसी को भी लेना हो जिसको भी बुक्स खरीदनी होती है नीचे से आप नाम पूछने से अच्छा है नीचे एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। ओके, मिक्सचर एंड एलिगेशन हम स्टार्ट करेंगे, बट ध्यान रखना ये ट्यूसडे से स्टार्ट होगा। कल यानी मंडे को मॉर्निंग में आपको बेसिकली रेशियो एंड प्रोपोर्शनेट के जो मेंस के क्वेश्चन है उसकी वीडियोस मिलेगी, लिंक दे रखा है। बाकी आप हमारा Telegram channel maths by Abhinav Rajput पे जाके ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। देन Reasoning के बारे में बात करें तो Reasoning में इस वीक हमें सीरीज स्टार्ट करना है, ध्यान रखना सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है ये सीरीज। ये पौने दो घंटे की वीडियो है, मैंने ही करवाई है, आप देख लेना। इसके बाद सीरीज में कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं कर पाओगे, कभी कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो सीरीज आप यहां से कर लेना, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा आपको, बाकी टेलीग्राम चैनल पे तो ये पीडीएफ मिल ही जाएगा। मेन है English. आज हम लोग ना English में कुछ नया स्टार्ट करने वाले हैं। टेंस चैप्टर स्टार्ट होगा। ओके, टेंस वर्ब अभी आपने कंप्लीट कर लिया है, नाउन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। ये हमारा बेसिकली टेंस स्टार्ट होगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, ये दो वीक चलेगा, ये दो वीक चलेगा। और वोकैब के लिए ना ये रूट वर्ड्स रानी रानी मैम बोल रहा हूं मैं, एक नियॉन पब्लिकेशन का है, बारह घंटे की वीडियो है ये, ठीक है, जो हमने अभी English की स्ट्रेटेजी में जिस पे बात की थी, यही आपको स्टार्ट करना है और अगले तीन वीक में इसको फिनिश करना है। ये बारह घंटे की वीडियो है, थ्री वीक में फिनिश करना है। तो हर रोज अगर आप आधा आधा घंटा भी देखते हो, आधा आधा घंटा भी देखते हो तो भी आप इसे कंप्लीट कर पाओगे। लेकिन ध्यान रखना वोकैब के लिए आपको इसके नोट्स भी बनाने हैं, ये करो और साथ में दस इडियम या पंद्रह इडियम्स और पंद्रह वन वर्ड, कहां से? Kiran के बुक से। ये करते रहो, हो जाएगा। जीके में इस वीक हम कुछ नहीं कर रहे, आई होप आपने पीछे के सब कुछ कर रखे हैं। तो फिलहाल हमारा बायो और इकोनॉमिक्स फिनिश हो चुका है। नेक्स्ट वीक हम एक नया टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे। आप लोग बता सकते हो कि अगले वीक में आप जीके में क्या स्टार्ट करना चाहते हो। तो कुल मिला के वीक सेवन में इतना ही था। इस आ, ये जो आपको पीडीएफ है ये हमारे Telegram channel maths by Abhinav Rajput पे मिल जाएगा। बाकी आ, पढ़ाई करते रहो, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।